नमस्कार किसान साथियो स्वागता आपका आपके अपने विकल गुरू यूटूब चैनल में तो किसान साथियो आप स्क्रीन के सामने देख रहे होगे फार्म ट्रक शार्ट एपी आई एफ टारीस ये ट्रेक्टर जनवरी दोजार तेश की मैनुफेक्टरिंग के साथ में आ क्या कुछ इसमें चेंज की कंपनी वह आपके साथ में सेयर करांगे आजगी वीडियो में तो किसान साथियो सबसे पहले बात करें इस ट्रेक्टर के टायर साइज के बारे में तो टायर साइज क्या कुछ इसमें अविलेबल है साथ पचास सोडा के फ्रंट टायर इसमें ए को फम्टमा अपने हुकम इलेगा जो कि आपने टोचन वगारा करने के लिए यूज कर सकतें इसका और जो फ्रंटायड लेंप मिलेंगे अपने led type की मिलेंगी हैलोजन वीद led type ठीक है और जो अपनी मेंली काम किया गया है वो काम किया गया इसमें अपने स्पीड्स के बारे में जो इसकी पीटिया स्पीड्स है या निकि आप रेपर वगरा में चलाओगे और सुपर सीडर में अगर चलाओगे तो उसके लिए इसमें जो स्पीड्स है उनको काफी डिफरेंट किया गया है वो पॉलिशन नॉम्स हैं उनकी वजह से जो कमपनी ने काफी अच्छा चेंज के आई है अगर बात करें इसके फीचर्स के बारे में तो इसमा अपने सिंगल पीस बोनट में लागा इसका हम खोल गया आपको दिखाते हैं कि देखो इसमा अपने ड्यूल प्रेसर जैक मिलेंगे जो कि इसको उठाने के लिए सक्सम है और काफी असानी से उठाएंगे सबसे पहले फ्रंट में देखो का आपने जाड़ी में लागी और इसमा अपने ट्राय टाइप का एर क्लीनर में लगा जो कि फ्लीट गाड कंपनी है और इसमा अपने चोकिंग सेंसर बीमिल लगा यह दिक आपका है अभी तबरिफिह का ही है आप देखो काफे अच्छा आपना फीलिंग ओ रही है नॉर्मले आप देखोगे तो इस टाइप का मिले आपने इसमा उपने काफी बढ़िया डूल के साथ में मिलगा और चो कि है पात्ट कघुलीद लासलिटरेशन की के लिए आलग से अलगसी है और जो पार स्टेरेंग सं स्टियर्ण के लिए आलग से即as उतने से वो काफी लंबे समय तक बढ़ी रहेगी क्योंकि इसमें ओवल जो अलग से रहेगा तो उसे समूत्रह से काफी अच्छी रहेगी पाउस्टेरिंग की और बात करें इसके इंजन के बारे में तो इसमें आपने तीन सिलेंडर पंप देखने को मिलागा जो इभी ऑर्स कमपनी का इन लाइन पंप है अगर बातकरिए इस्ट्रक्टर की पार बोर्ष ट्रोक की और इंजिन सीची की तो इसमें आपने इस ट्रेक्टर में आपको 3514 सीची का इंजिन में लगा जोगी 107 इंटू 131 एमेम के बोर्ष ट्रोक के साथ में आता है इसमें आपने 107 के पिस्टिन मिल जाएंगे और आपने 120 161 यूट्र में जो है इसका तो इसके टोरक के बात करें इसमें आपने 240 न्यूट्र में आपने बाटनी Dr. यह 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 और कपता ईसका इसमापने इसमें फोर्टर सेपरेटर में मिल जाएगा और आप देखोगे तो इसमें जो फिल्ट्र डीजल का हूर सिंगल डीजल फील्टर के साथ में मिलगा आपने बैट्री बोक्स यहां पर साइड में मिल जाएगा जो boards P ज track में ही इसी टाइप का देखने को आपने मिलता था पॉटूरस टेरिंग की बात करें तो इसमा अपने डिएपलेंस स्टे एन्ड्रक्र था उसमें भी आपने F-31 की ब्रेंडिंग मिला थी लेकिन इसमें चेंज ही है कि कम्पनी ने पहले जो ट्रेक्टर था ये 55HP का था पूरा अभी इसको 55HP काटेगरी के अंदर लेके आये हैं 55HP काटेगरी का ट्रेक्टर होगा है पहले प्रोप्र 55HP यहां पर स्टीकर आप ये पहले ब्रेक है यह पाहर मैट यह देखो मैट वगयारा काफी अच्छी क्वालिटी के लगे रबड मैट के लिए जांस भी चाहिए जैसे चाहिए हैं घेश्स्को कर सकते हैं कि अगर कोसा ने साथ आख रात करें आप करें कि तो मापने डिबल नगाच देखने को मिले हुआ界 और पी टियो के लिए लगशा दे रही है इसमा अपने लेफ्ट साइड माई लो और यह जो टी-20 के लिए यानिकी गेर मिल जाएगा अलग से जो कि आपने चार स्पीड देखने को मिलेंगी और राइट साइड में आप देखो कि तो वन टू टू ट्री-फोर स्पीड और विद रिवर्स के साथ हम यानिकी अपने बैक की चार स्पीड मिलेंगी और आगे के लिए सोड़ा स्पीड मिल जाएगी जो कि किसी भी इंप्लेमेंट में चला लें के लिए आपको सक्सम रहे हैं अगर डैसबोर्ट की बात करें इसमें अपने सेमी डिजिटल डैसबोर्ट देखने को मिलेंगा और इसमें एनालोग टाइप में मिल जाएगा और डिजिटली इंडिकेशन भी आपने इसमें मिलेंगे 65 लीटर का इसका डिजल टेंक है जो कि काफी बड़ा है और केर बटन के साथ हमें इसमें आपने मिलेगी जो कि हर ट्रेक्टर कंपनी का मिलता है सोटे से स्टेरिंग के साथ हमें अब बात करके संद साथ है इसकी आईडरोलिक कंट्रोल गी तो इसमें अपना दो लिवर मिलेंगे ड्राफ्ट का ड्राफ्ट का पोजिशन का और यह उज्रिवूल के लिए जिसमा अपना डवल के ओर सी कपलर्स मिलेंगे तो कि आप टीफिं आप देखोंगे तो इसमें मिलेंगे multi speed multi speed and river speed और जो front में मिल जाएंगे आगे की तरफ लिवर को करोगे तो इसमें आपने मिल जाएंगे live PTO पंस्तरलि स्टेंडर PTO तो इसमें काफी तरह की different different type की speed सापने मिल जाएंगे PTO में काफी अच्छे-च्छे जो मरगाड आप देखोगे काफी चोड़े हैं और काफी अच्छे डिजाइन के साथ नहीं मरगाड इसके हैं और इसमें आपने टूलबोक्स में लगा बड़ा जा टूलबोक्स लोएगा जोगी अगर किसान साथी और बेक साइड का अगर व्हीव करें इस ट्रेक्टरगा आपने डेखनेस को मिलागा जो सबसे पहले आप देखोगे जो इसकी लिफ्ट्स आरम हैं उनको कितना हैवई जूटी बनाया गया है और ट्रेक्टर मुकाबलेस देखोगे एक फ़ारंटर कंपनी काफ्य अच्छे जो है जूँ अपनी Lefучon के लिए ऑर्म है 104 की वह काफी हैवेड्युटी मणाति है और ट्रेक्टरों के मुकाबलेस इसमें आपने WC कपलर्स मिलेंगे इसके अगर लिफ्टिंग कपेस्टी के बात करें तो इसमें आपने 25 सो केजी यानि कि 25 कुइंटल इसकी लिफ्ट कपेस्टी मिल जाएगा आपने जो की काफी ज्यादा है इस HV में आप देखोगे तो काफी ज्यादा है यह अपना हूख ह और काफी हैवी हूख है और डिफरेंट पॉइंट है इसमें एचिंग के लिए और सेंसिंग के लिए आपने तीन पॉइंट देखने को मिलेंगे जो कि सेंसिंग में अपने कम आएंगे ठीक है अगर बात करें इस ट्रेक्टर की PTO SPOR की तो करीब करीब इमान के चलो इसकी PTO HP 38 proving बाथ कर इसके री हैerd एक्सल लगी तो पिसका रियर एक्सल देखो गे तो इसम मेपने IP स्थI कल की साथ में मिला गा drastically high के यह हर सेडियमेंट में काफी हैवी ड्यूटी होता है और marvelous होता है लंग लाइफ होता है उसी मोडल को काफी अच्छे चेंजिस के साथ में 2013 में कमपने निकाला है और काफी अच्छे इसमें चेंज किये हैं जो किसां साथी ट्रेक्टर को खरीदना चाहते हैं वो खरीज सकते हैं क्योंकि वही कई किसान वाईगा वरम था कि भी CRD आने के बाद में ट्रेक्टर कलोज बंद नहीं हो जाए बंद नहीं हो जाए तो उसको देखते हुए कंपने इस मोडल को कंटिन्यू रखने के लिए काफी अच्छे अच्छे 2023 में चेंज की हैं तो आप ले सकते हैं काफी अच्छा ट्रेक्टर है तो वाज की वीडियो में बस इतना ही मिलांगे नेक्स्ट व एफ जाहिस की हैं और जो रेट है वो समय के अनुसार चींज होते रहते हैं डेलर्शीप के अनुसार चींज रहेंगे स्टेट वाइज भी चेंज रहेंगे ठीक है तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलांगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय अन जाह लो इसलिए लोग्साइ बारीओ लोग्साइ प्लाग है